Hello students, welcome to my YouTube channel myworld maths. आज हम स्टार्ट करेंगे method 7 exact differential equation. चलिए तो थ्योरी देख लेते हैं। The basic form is m dx plus n dy is equal to 0। यहाँ पे m और n क्या है? M n n are functions of x and y। ठीक है, चलिए तो इसके स्टेप्स देख लेते हैं। चलिए हमारा पहला स्टेप होगा m का वैल्यू फाइंड करना है और n का वैल्यू फाइंड करना है। ठीक है, तो m कहाँ से मिलेगा? जो dx है, dx के साथ जो भी टर्म दिया गया है वो हमारा n है, और dy के साथ जो भी x और y का टर्म दिया गया है वो हमारा n है। आपको क्या करना है, m का पार्शियल डेरिवेटिव लेना है y के जरिए del m by del y, और n का पार्शियल डेरिवेटिव लेना है x के जरिए del n by del x। ठीक है, पार्शियल डेरिवेटिव कैसे लेते हैं वो हम आगे डिस्कस करते हैं। ठीक है, चलिए स्टेप टू हमारा होगा exactness condition. तो सेकंड स्टेप में क्या होना चाहिए, del m by del y is equal to del n by del x। ठीक है, यहाँ पे जो del m by del y और del n by del x आपको दिया गया है वो अगर इक्वल है तो ये जो हमारा equation दिया गया है वो क्या है, exact differential equation. ठीक है, तो थर्ड स्टेप में हमारा सॉल्यूशन क्या होगा, तो solution is integration m dx, यहाँ पे हमको y क्या करना है, कांस्टेंट रखना है। ठीक है, एक कंडीशन है, प्लस इंटीग्रेशन n dy, यहाँ पे दूसरा कंडीशन है विदाउट x terms, आपको n में से विदाउट x term select करके यहाँ पे रखना है। ठीक है, is equal to सी। इसका हम लोग आगे इंटीग्रेशन करेंगे तो हमारा आंसर मिलेगा। ठीक है, चलिए तो फिर से थ्योरी देख लेते हैं। आपको एग्जांपल में क्या दिया गया होगा, m dx plus n dy is equal to zero. हम पहले स्टेप में क्या करेंगे, m और n का वैल्यू फाइंड करेंगे। ठीक है, m का पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे y के जरिए और n का पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे x के जरिए। सेकंड स्टेप में हम लोग exactness condition चेक करेंगे। exactness condition क्या है, del m by del y is equal to del n by del x। ठीक है, अगर ये कंडीशन फुलफिल हो गई तो थर्ड स्टेप में हमारा सॉल्यूशन क्या मिलेगा, इंटीग्रेशन m dx, उसमें y constant रखेंगे, plus integration n dy, उसमें विदाउट x term होगा, is equal to c। ये हमारा फाइनल आंसर होगा। ठीक है, चलिए तो पार्शियल डेरिवेटिव कैसे लिया जाता है वो हम देख लेते हैं। मान लीजिए m इक्वल टू हमको दिया गया है x square plus two x y plus y square. अब हम क्या करेंगे, m का पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे हम x के जरिए, del m by del x। तो हमको ये याद रखना है कि जब भी हम पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे तब जिसके जरिए हम लोग डेरिवेटिव लेते हैं वो ही हमारा वेरिएबल रहेगा। ठीक है, मान लीजिए हम लोग यहाँ पे पार्शियल डेरिवेटिव किसके जरिए ले रहे हैं, x के जरिए, तो हमारा y क्या रहेगा, कांस्टेंट। तो चलिए यहाँ पे डेरिवेटिव लेते हैं, x square का डेरिवेटिव क्या होगा, टू एक्स, और x का डेरिवेटिव होगा फिर वन प्लस यहाँ पे कांस्टेंट टर्म क्या है, टू कांस्टेंट है और y कांस्टेंट है, ठीक है, क्योंकि पार्शियल डेरिवेटिव हम लोग किसके जरिए ले रहे हैं, x के जरिए, ठीक है। तो यहाँ पे x का डेरिवेटिव वन होगा तो यहाँ पे होगा टू वाई, x का डेरिवेटिव क्या हुआ वन प्लस यहाँ पे देखिए लास्ट टर्म है वाई स्क्वायर, इसमें कोई x वाला टर्म नहीं है, दैट मीन्स इसका डेरिवेटिव होगा जीरो। y को हम क्या एजम्पशन करेंगे, कांस्टेंट, और कांस्टेंट का डेरिवेटिव होगा जीरो, ठीक है। चलिए यही m का हम लोग पार्शियल डेरिवेटिव लेते हैं y के जरिए। तो हम क्या कॉन्सेप्ट याद रखेंगे, x को हम क्या एजम्पशन करेंगे, कांस्टेंट, हमें सिर्फ y का डेरिवेटिव लेना है, ठीक है। चलिए तो देखते हैं यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर, यहाँ पे कोई y वाला टर्म नहीं है, दैट मीन्स ये टर्म हो जाएगा जीरो प्लस यहाँ पे देखिए टू और x दोनों क्या है, कांस्टेंट, y का डेरिवेटिव y के जरिए क्या होगा वन, दैट मीन्स टू एक्स हम कांस्टेंट ले लेते हैं, y का डेरिवेटिव y के जरिए होगा वन प्लस यहाँ पे y है, वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव होगा टू वाई, ठीक है। चलिए दूसरा एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए कि आपको दिया गया है x square y plus three x y minus two, तो यहाँ पे हम लोग m का पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे x के जरिए, ठीक है। तो आपको क्या कॉन्सेप्ट याद रखना है, सिर्फ x का डेरिवेटिव लेना है, y जो भी होगा वो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे y कांस्टेंट है, x स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होगा two x, y as it is रहेगा, x का डेरिवेटिव होगा टू एक्स प्लस यहाँ पे थ्री और y दोनों कांस्टेंट रहेंगे, x का डेरिवेटिव x के जरिए होगा one, that means three y as it is, x का डेरिवेटिव होगा वन। लास्ट टर्म में कोई x भी नहीं है y भी नहीं है, दैट मीन्स वो कांस्टेंट है, कांस्टेंट टर्म का डेरिवेटिव क्या होगा जीरो, ठीक है। चलिए अब m का पार्शियल डेरिवेटिव लेते हैं y के जरिए, ये जो m है उसका पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे y के जरिए, इज इक्वल टू, अब हम क्या याद रखेंगे, हमको सिर्फ y का डेरिवेटिव लेना है, x हमारा कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए x स्क्वायर कांस्टेंट है, y का डेरिवेटिव y के जरिए क्या होगा वन प्लस यहाँ पे थ्री और x अब दोनों कांस्टेंट है तो हम उसको एज इट इज रखेंगे, y का डेरिवेटिव y के जरिए होगा वन, ठीक है। और लास्ट टर्म है माइनस टू, माइनस टू का डेरिवेटिव होगा जीरो। तो चलिए अब कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है। हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है solve a x plus h y plus g d x plus h x plus b y plus f d y is equal to zero, ठीक है। तो इसको हम अपना Basic Form के साथ कंपेयर करते हैं, तो ये हमारा है m dx प्लस ये है n d y is equal to zero, ठीक है। तो चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। हमारा स्टेप वन क्या होगा, m का वैल्यू हम फाइंड करेंगे, तो m का वैल्यू होगा हमारे पास a x plus h y plus g, n का वैल्यू हमारे पास क्या है h x plus b y plus f. अब हम क्या करेंगे, m का पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे हम y के जरिए, del m by del y, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए a और x दोनों कांस्टेंट है, डेरिवेटिव होगा जीरो। यहाँ पे y का डेरिवेटिव y के जरिए वन, दैट मीन्स सिर्फ रहेगा h प्लस g कांस्टेंट है, डेरिवेटिव क्या होगा जीरो। n का हम पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे x के जरिए, del n by del x is equal to h constant, x का डेरिवेटिव क्या होगा वन, प्लस यहाँ पे कोई x टर्म नहीं है, b और y दोनों कांस्टेंट है, कांस्टेंट टर्म का डेरिवेटिव जीरो, प्लस f भी कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो। दैट मीन्स यहाँ पे del m by del y का आंसर क्या मिलेगा h, और del n by del x का आंसर हमको क्या मिलेगा h। इसको हम बोल देते हैं equation 1 और ये है equation नंबर 2। तो यहाँ पे सेकंड स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, from, from equation 1 and 2 del m by del y is equal to del n by del x. That means हमारा exactness condition यहाँ पे फुलफिल हो रहा है। तो हमारा थर्ड स्टेप में सॉल्यूशन कैसे मिलेगा, तो solution is integration m d x keeping y constant plus integration n d y without x terms is equal to c, ठीक है। तो चलिए हम लोग वैल्यू रिप्लेस करते हैं। M का वैल्यू हमारे पास क्या है, a x plus h y plus g d x plus integration. अब यहाँ पे क्या करना है, जो भी n है उसमें से विदाउट x टर्म हमको लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा n क्या है, h x plus b y plus f. तो हम क्या करेंगे, ए एच एक्स वाला टर्म है हम उसको रिमूव कर देंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या बचा अभी, b y plus f d y is equal to c. चलिए तो इसका इंटीग्रेशन लेते हैं। तो a कांस्टेंट x का इंटीग्रेशन होगा x square by two plus h और y दोनों कांस्टेंट हैं। अब यहाँ पे क्या है, 1 है, 1 का इंटीग्रेशन होगा x प्लस यहाँ पे g कांस्टेंट है, अब यहाँ पे क्या बचा 1, 1 का इंटीग्रेशन होगा x प्लस अब ये टर्म है उसका हम इंटीग्रेशन करेंगे y के जरिए, ठीक है। तो यहाँ पे b कांस्टेंट y का इंटीग्रेशन होगा y square by two plus f constant, यहाँ पे 1 है, 1 का इंटीग्रेशन होगा y is equal to c, ठीक है। ये हमारा आंसर है। चलिए दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं। चलिए तो हमारा दूसरा एग्जाम्पल है solve x square minus four x y minus two y square d x plus y square minus four x y minus two x square d y is equal to zero, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग अपना फर्स्ट स्टेप अप्लाई करते हैं। फर्स्ट स्टेप हमारा क्या है, हमको m का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। तो ये होगा x square minus four x y minus two y square, ठीक है। यहाँ पे हम लोग n का वैल्यू फाइंड करते हैं, ये है y square minus four x y minus two x square.
अब हम क्या करेंगे, m का पार्शियल डेरिवेटिव हम लोग लेंगे y के ज़रिए। तो पार्शियल डेरिवेटिव में हम लोग क्या ध्यान रखेंगे, ये जो x वाला टर्म है वो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। तो x का डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो माइनस यहाँ पे y है, that means four x constant रहेगा, y का डेरिवेटिव होगा वन माइनस यहाँ पे वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होगा, टू वाई, ये टू कांस्टेंट है, वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव है टू वाई। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ पे है minus four x minus four y, equation number one. चलिए यहाँ पे n का पार्शियल डेरिवेटिव हम लोग लेते हैं x के जरिए, ठीक है, del n by del x is equal to, यहाँ पे कोई x वाला टर्म नहीं है, डेरिवेटिव होगा जीरो माइनस यहाँ पे x है, x का डेरिवेटिव x के जरिए होगा वन, that means यहाँ पे हमारे पास रहेगा four y minus two constant है, x square का डेरिवेटिव होगा टू एक्स। सिंप्लीफाई करते हैं, ये होगा minus four y minus four x, ये है हमारा इक्वेशन नंबर टू। तो सेकंड स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, from equation one and equation two we can say that del m by del y is equal to del n by del x. That means हमारा जो इक्वेशन है वो क्या है, exact exact differential equation है। तो थर्ड स्टेप में हम लोग सॉल्यूशन लेते हैं। The solution is integration m dx keeping y constant plus integration n dy without x terms is equal to c। तो चलिए इसमें m और n की वैल्यू रिप्लेस करते हैं, ठीक है। M का वैल्यू हमारे पास क्या है, x square minus four x y minus two y square d x plus, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, विदाउट x term लिखेंगे सिर्फ, ठीक है। तो n में से विदाउट x term हमारे पास क्या है, सिर्फ वाई स्क्वायर, ये हमारा n है, ये टर्म है उसमें x है, लास्ट टर्म में भी x है, तो हमारे पास विदाउट x term क्या है, वाई स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे होगा dy is equal to c। चलिए इंटीग्रेशन लेते हैं, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन होगा x cube by three minus four y constant, x की एक पावर का इंटीग्रेशन होगा x square by two minus यहाँ पे टू वाई स्क्वायर पूरा टर्म कांस्टेंट है, वन रहेगा, वन का इंटीग्रेशन होगा x प्लस यहाँ पे वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन होगा y cube by three is equal to c। ये हमारा फाइनल आंसर है, ठीक है। तो चलिए थर्ड एग्जांपल देख लेते हैं। Solve e raise to y plus one cos x d x plus e raise to y sine x d y is equal to zero. चलिए तो इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं, ठीक है। हमारा फर्स्ट स्टेप क्या होगा, m का वैल्यू फाइंड करना, m होगा e raise to y plus one cos x, n का वैल्यू हमारे पास है e raise to y sine x. चलिए अब आगे क्या करेंगे, m का पार्शियल डेरिवेटिव हम लोग लेंगे y के जरिए। तो यहाँ पे देखिए ये पूरा y वाला टर्म है, x उसके साथ मल्टीप्लाई में है, that means cos x यहाँ पे एज it is रहेगा।
इन ब्रैकेट जो भी टर्म है उसका हम पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे y के जरिए, तो e रेस टू y का डेरिवेटिव होगा e raise to y plus one का डेरिवेटिव होगा जीरो। दैट मीन्स हमारा यहाँ पे टर्म रहेगा e raise to y into cos x. ये है हमारा इक्वेशन नंबर वन। N का हम लोग पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे x के जरिए, del n by del x। तो यहाँ पे देखिए sin x है तो sin x का डेरिवेटिव होगा cos x, तो यहाँ पे होगा e raise to y into cos x। यहाँ पे e रेस टू वाई वाला टर्म मल्टीप्लाई में है, दैट मीन्स वो एज इट इज रहेगा, ठीक है, सिर्फ साइन का डेरिवेटिव होगा cos। ये है इक्वेशन नंबर टू। स्टेप टू में क्या होगा, from equation one and two we can say that del m by del y is equal to del n by del x. That means हमको जो भी क्वेश्चन दिया गया है वो क्या है, exact differential equation. Third step में हम लोग क्या लेंगे, solution. The solution is, solution कैसे होगा इसका, इंटीग्रेशन m dx, यहाँ पे y हम कांस्टेंट रखेंगे, प्लस इंटीग्रेशन n dy, यहाँ पे होगा without x terms is equal to c। चलिए तो इसमें m का वैल्यू रिप्लेस करते हैं, ठीक है, integration e raise to y plus one cos x d x plus integration, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, विदाउट एक्स टर्म रिप्लेस करेंगे, ठीक है। तो ये टर्म देखिए, ये हमारा n है और और इसमें क्या है, x टर्म है, दैट मीन्स यहाँ पे होगा zero is equal to c। चलिए e raise to y plus one ये पूरा टर्म कांस्टेंट है, उसको हम इंटीग्रेशन के बाहर लिख देते हैं, ठीक है। हमारे पास अभी क्या है, cos x, cos x का इंटीग्रेशन होगा sin x is equal to c, यहाँ पे जीरो है, दैट मीन्स ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। ये हमारा फाइनल आंसर है, ठीक है। तो हमारा लास्ट एग्जांपल है solve y into e raise to x d x plus two y plus e raise to x d y is equal to zero, और यहाँ पे हमको एक कंडीशन दिया गया है y zero is equal to one, ठीक है। तो चलिए पहले इसको सोल्व कर देते हैं, फिर ये I V P initial value problem को आगे सोल्व करेंगे, ठीक है। तो हमारा पहला स्टेप होगा m का वैल्यू फाइंड करेंगे। तो m हमारे पास क्या है, जो भी dx के साथ टर्म दिया गया है वो हमारा m है। यहाँ पे m का वैल्यू है y into e raise to x, n का वैल्यू होगा two y plus e raise to x। M का पार्शियल डेरिवेटिव हम लोग लेंगे y के जरिए, del m by del y। तो यहाँ पे y का डेरिवेटिव y के जरिए होगा वन, दैट मीन्स हमारे पास टर्म रहेगा e raise to x। n का पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे हम x के जरिए, ठीक है। तो ये पहला टर्म है, उसमें x नहीं है, दैट मीन्स उसका डेरिवेटिव होगा zero plus e raise to x का डेरिवेटिव होगा e रेस टू x। ये है इक्वेशन टू और ये है इक्वेशन वन। सेकंड स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, फ्रॉम Equation 1 and 2 we can say that del m by del y is equal to del n by del x. That means हमको जो भी क्वेश्चन दिया गया है वो हमारा क्या है, exact differential equation. तो थर्ड स्टेप में हम लोग उसका सॉल्यूशन लेंगे, ठीक है। The solution is integration m dx. क्या करेंगे हम लोग, y को कांस्टेंट रखेंगे, ठीक है, plus integration n dy without x terms is equal to c. यहाँ पे m और n की वैल्यू रिप्लेस करते हैं, ठीक है। तो m क्या है हमारे पास, y e raise to x dx plus यहाँ पे n में क्या करेंगे, विदाउट x टर्म लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा n है, तो ये x वाला टर्म हमको रिमूव करना है, तो हमारे पास क्या टर्म रहेगा, सिर्फ 2y, 2y dy is equal to c. चलिए तो आगे इंटीग्रेशन लेते हैं। यहाँ पे y कांस्टेंट है, e रेस टू x का इंटीग्रेशन होगा e raise to x plus यहाँ पे देखिए ये 2y का इंटीग्रेशन y के जरिए लेना है, दैट मीन्स 2 कांस्टेंट रहेगा, y की एक पावर है उसका इंटीग्रेशन होगा y square by two is equal to c. यहाँ पे 2 2 कैंसिल कर देते हैं, ठीक है। तो हमारा फाइनल आंसर होगा y e raise to x plus y square is equal to c. ये हमारा फाइनल आंसर है, ठीक है। अब हमको दिया गया है IVP, इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम का एक कंडीशन दिया गया है, y of zero is equal to one. That means ये है हमारा x और इक्वल के राइट हैंड साइड जो भी है वो है हमारा y। तो ये वैल्यू हम रिप्लेस करेंगे हमारा फाइनल आंसर में। तो चलिए वैल्यू रिप्लेस करते हैं। y is equal to हमारे पास है 1 e raise to zero plus y square, that means 1 square is equal to c. तो हमारे पास क्या रहेगा, e raise to zero that means 1, 1 square 1 is equal to c. तो c का वैल्यू हमारे पास फाइनल रहेगा 2। तो फाइनल आंसर हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे y e raise to x plus y square is equal to c का वैल्यू हमारे पास क्या है 2। ये हमारा फाइनल आंसर है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज हमने डिस्कस किया है method 7 exact differential equation. Next video में हम लोग मेथड 8 डिस्कस करेंगे, reducible to exact differential equation, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।